अगर आप भी सीखना चाहते हैं इस सभी सब्सक्राइब कर लिजी और हाँ यदि आप लाइब कलास जॉइन करना चाहते हैं तो इस वाट्सप नम्मर पे कॉल करके आप हमारे कलास को भी जॉइन कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अपका दोस्त संकर स्रीवास्तर दोस्तों आज के वीडियो में हम कम्प्लीट आइकलोन 7 को सिखेंगे दोस्तों यह हमारा iClone 7 का basic course की वीडियोज है दोस्तों यदि आप आज की वीडियो को complete देख लेते हैं तो आपको iClone 7 की complete knowledge हो जाएगी दोस्तों मेरे पास है iClone 7.9 मैं इसके उपर double click करके इसे open कर लेता हूँ दोस्तों जब तक हमारी iClone open हो रही है तब तक मैं आप लोगों को बता दूँ कि मेरे पास live class भी चलती है यदि आप भी 3D animation सीखना चाते हैं तो आप हमारे live class का हिस्सा बन करके आप भी 3D cartoon making, film making को complete सीख सकते हैं तो दोस्तों जैसे ही हमने iClone 7 के उपर click किया तो iClone open हो करके कुछ इस प्रकार से आ चुका है दोस्तों जब आप phrase install करेंगे तो कुछ इसी प्रकार से interface जो है वो आएगी मैं इसे close कर देता हूँ दोस्तों यदि आज से पहले आपने कभी भी iClone को नहीं चलाया है तो आज की वीडियो को आप देख करके complete iClone को सीख सकते है यदि आपने चलाया भी है तो क्या होगा रिहलसल हो जाएगा ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले ये जो हमें iClone के उपर अलग-अलग टेप दिख रही है ठीक है इस टेप को layout कहा जाता है दोस्तों आप जब windows के उपर click करेंगे तो यहां work space के उपर जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहां आप जो है अभी standard mode में है हो सकता है जब आप install करें तो कोई दूसरा mode में भी हो तो आपको windows के उपर click करना work space के उपर click करना standard के उपर आपको click कर देना है तो यह standard तरीका से set हो जाएगा दोस्तों यहां पर जितने भी green line है ठीक है इस green line को आप पकर करके इसे undock कर सकते हैं अर्थात बाहर निकाल सकते हैं ठीक है दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे डायरेक्ट में layout क्यों समझाने लगा दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिए complete समझ में सब कुछ आ जाएगा ठीक है तो इसे आप बाहर निकाल सकते हैं इसकी जरुरत तब पढ़ती है जब आप एक से जाएदे monitor में icon को यूज कर रहे होते हैं दोस्तों आप जिसे मर्जी उसे detach कर सकते हैं और आप ए स्क्रीन पर आप सजा सकते हैं दोस्तों यदि आपको पहले जैसा इसे करना है तो एक तरीका तो है आप ऐसे पकर करके इसे set करेंगे तो एक अलग color से indicate करेंगा आप छोड़ देंगे तो यह set हो जाएगा दूसरा तरीका है आप windows में जाएए work space में जाएए और इसे आप reset कर देजी ठीक है जैसे ही आप reset कीजिएगा तो standard mode में reset हो जाएगा और यदि standard में नहीं है तो work space में जाएएगा और यहाँ पर आप दूसरा जो standard mode है उसको डाल दीजिए animation अगर mode में आप जाते हैं तो यहाँ animation के relative जो है वो tool आ जाएगा अथाग जो panel है वो animation के relative adjust हो जाएगे जो animation का का काम होगा उस type से यहाँ पर adjust हो जाएगे यहाँ पर अलग-अलग category जो है वो दी गई है work space में जाकर देखेंगे visual effect यानि कोई vfx का काम कर रहे है जो की popcorn plugin एगरा बगरा का काम कर रहे है तो यहाँ से आप करेंगे तो उसके relative जो है आपकी panel जो है वो set हो जाएगी तो इसे कहा जाता है layout मुझे आसा है कि आपको layout के बारे में समझ में आ चुका है होगा यदि आप render कर रहे है full screen देखना है तो control 7 दबाईएगा तो full screen हो जाएगा अन्यधा इसके उपर आप click कर सकते है तो यहाँ से आपको जिस mode में काम करना है उस mode को आप select कर लेंगे ठीक है उसके बाद यदि मान लीजिए कि आपको यहाँ देख रहे है content जितना भी green land से दिख रहे है green land modify है content है यहाँ time land है ठीक है तो यह सारे चीज़ को आप hide and hide भी कर सकते है अपनी एक चास हो वैसे यहाँ से अगर आप card देंगे तब तो हट ही जाएगा यह ठीक है लेकिन आप यदि windows पर जाते हैं यहाँ देखेंगे देखें टैम लेन भी hide है इसके उपर आप जैसे click किज़ेगा तो timeline आ जाएगा इसको फिल करें किज़े content manager तो इस टाइप से आप किसी भी चीज़ को hide या unhide कर सकते हैं दो चीज़ आपको complete समझ में आ गई होगी पहला viewport अर्थात layers और दूसरा जो है आपको hide unhide करने की button के बारे में समझ में आ गई हो दोस्तों इसके बाद सच से पहला option है यहाँ पर देखिए यह है new new का मतलब होता है नया project दोस्तों यह चीज़ आपको file के अंदर भी होगी तो new से कैसा होगा नया project पहले आप समझ यह ध्यावज़ देखिएगा new का मतलब होता है माल लीजिए एक village बना रहे है यह जो आपको grid दिख रहे है यह वाला grid इसके उपर माल लीजिए एक गहाँ बना रहे है एक जंगल बना रहे है ठीक है तो वो पूरी की पूरी जंगल यानि कि माल लीजिए पचास ट्री या सो ट्री उसमें हो सकते लेंडेस कीफ होगा सारे चीज होगा वो सब की एक जो है project बनती है ठीक है उसी project को आपको यदि नया बनाना है तो नया तरीका से यहाँ से आप click करके new project को आप बना सकते हो जाएगा अब देखिए यह वाली जो project open हो रही है इसके अंदर आप देखेंगे एक table है एक घर है उसके अंदर बहुत सारे इंटिरियर जो है लगाए हुए है तो यह सारे क्या यह सारे एक प्रकार की project है समझ गया तो मान लीजिए आप भी यदि गाउं बनाते हैं एक धर क्लिक करने के बाद new project जो है वो आप बना सकते है ठीक है तो यह open हो रहा है open और एक बार में से card दो तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जो एक बनी बनाई project है पूरा का पूरा project है इसके अंदर बहुत सारे चीज़े है ठीक है तो यह एक project है ठीक है इस project को आ आप चाहे तो save भी कर सकता है यहां देख रहें एक button है इसके उपर यदि आप click कीजेगा तो यह save करने के लिए पूछेगा कि आपको यह वाली project कहां पर save करनी है जैसे मैंने desktop देदिया अब मैं desktop पे जैसे कुछ विलिक करके save करूंगा तो इसका नाम से यह desktop पे project जो है यह जब हो जाएगा मैं नहीं कर रहा हूँ मैं हता देता ठीक है तो यह होती है new project आप देखिए मैं जैसे ही करूंगा तो यह वाला हट जाएगा और एक नया project जो है यहां पर आ जाएगा अर्थात खाली जगह आ जाएगा project बनाने के लिए ठीक है दूसरा है यहां open project यदि आ वाली जो हमारी project है वो open हो जाएगी मैं इस time इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं इसे open किया तो यह time ले लेगा जाएदे क्योंकि मुझे बहुत सारे चीज बनानी है फिर भी आप लोगों को देखने की इक्छा होगे तो मैं इसे open करी देता हूँ दोस्तों उसक आपको complete रूप से समझ में आ चुगी होगी दोस्तों इससे अगला जो option है यह है one frame render यानि कि जो भी हम चीज यहाँ पर बनाते हैं चाहे वो cartoon बनाते हैं फिलम बनाते हैं कोई भी चीज बनाते हैं तो कई बार क्या होता है कि हमें एक image render करके देखनी होती है कि भाई जो मैं बना रहा हूँ न यह हमारी video बनने के बाद कैसी दिखने वाली तो उसी photo को देखने के लिए यदि आप इसके उपर click करेंगे न तो एक footage की जो है वो render हो करके आपको दिखाई देगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो project है वो open हो चुकी है ठीक है आप इसे play करके भी देख सकते हैं मैंने जो इसे बना रखे हैं इस तैप से यह project जो है वो बनाई हुई है इस story को आप पहले देखे भी होंगे ठीक है तो यह हमारी story है जो हमने पहले बनाया हुआ था तो दोस्तों अब क्या है कि यह वाली जो option है यह one frame render है यदि मैं इसके उप time render होके हमें दिखाई दे देगा और system जो है हमारे 2gb graphic card वाली है तो थोड़ा सा slow चल रहा है दोस्तों आप देख सकते हैं यह एक render होकर के हमारे full HD में यहां पर दिखाई दे दिया कि आपकी story बनने वाली है उसकी output जो है वो इस type से आने वाली है ठीक है तो अब ही आपको से लेकर यहां तक की जो option है वो complete समझ में आ गई होगी दोस्तों इसके बाद है render ठीक है मैं भी render भी बता ही देता हूं अब मान लेजिए कि मैंने यहां पर जो है कुछ इतना दुर का एक वीडियो जो है वो बना रखी है ठीक है यह वीडियो बना रखी है और मुझे render निक निकालनी है तो आपको क्या करना परेगा इसके उपर आपको क्लिक करना है इसके उपर जैसे क्लिक करेंगे ना तो इस टाइब से एक टेप खुलेगा इसमें सबसे पहले लिखा रहेगा image और दूसरी साइड लिखा रहेगा वीडियो ठीक है उसके बाद यहां पर आपको format format पूछेगा कि आप जो वीडियो बनाने वाले है वह ABI format में रखना है MOV format में रखना है या MP4 में रखना है तो जर्णली जो हमारी HD Full HD 4 के होती है वह MP4 में ही होती है तो हम भी यहां से MP4 ही रखेंगे ठीक है पहले समारा सेलेक्ट था इन दोनों को आप फोली रखें और य इसके बाद यहां पर आप से quality पूछी जाएगी तो यहां से आपको क्या करना है आपके system में जैसी तागत है उसके हिसाब से आपको quality जो है वो रख लेनी है ठीक है तो मान लेजे मैंने 1000 असी रखा ठीक है उसके बाद नीचे आईएगा और नीचे आईएगा तो यहां पर पूरी वीडियो रेंडर करनी है या फिर जितने दूर आपने स्रेक्ट की हुई है उतने दूर रखना है तो मैं जैसे रेंजर के उपर किलिक करूं सोरी रेंज के उपर यहां लिखा हुआ है कि मैं 6247 से ले करके 8225 फ्रेम तक की वीडियो को आपको रेंडर जो है वो किया जा रहा है यदि आपको करना है तो जस्ट एक्सपोर्ट में किलिक करेंगे अब यह पूछेगा कि आप जो वीडियो रेंडर कर रहे हैं वो आपको कहां रखना है तो बस जगह बता दीजे उनका न यो आउट्पुट जो है वो निकल कर आ जाएगा तो यह वाली ओप्सन भी कम्प्लीट आ ही गया होगा ठीक है इसके बाद यहां पर देखेंगे यह अंडू और यह है रीडू इस संथ को हमने गलती सही या कैसे भी करके इसको हमने आगे कर दिया ठीक है मुझे अब लगा है कि नहीं नहीं वो सही जगह था तो जैसे ही हम कंट्रोल जेट करेंगे या इनके उपर क्लिक करेंगे तो यह पीछे वही पर चली जाएगी यानिकि एक स्टेप आगे और एक स्टेप पीछे ठीक है फिर से मैं एक स्टेप आगे करूंगा जैसे था मैंने आगे किया था तो यह आगे आ जाएगा और यदि मैं फिर से इसको किलिक करूंगा तो यह पीछे चले जाएगा ठीक है इंद इंडिया ऊपर यदि आप किलिक करेंगे तो किसी भी चीज को आप सब्सक्राइब सब्सक्राहा ज़ेक्षा अब इसे तो यह हमारे selection tool है, ठीक है, इसका shortcut क्यों है, इसके बाद यहाँ पर है move tool, ठीक है, यदि मैं move tool के ओपर click करता हूँ, तो मैं किसी भी चीज को move कर सकता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर देखेगा, तीन तीर है, ठीक है, एक लाल वाली, एक green वाली, और एक blue वाली, ठीक है, अगर blue वाली को आप पकर के करेंगे, तो यह उपर जाएगा, ठीक है, ग्रीन वाली को करेंगे, तो आगे पीछे तो यह सारे तरफ ही operate होगा, अर्थात freehand यह चलेगा, ठीक है, मुझे पीछे जाना है, तो मैं इनकी मदद से जा सकता हूँ, नहीं तो मैं control Z करूंगा, तो भी चला जाओंगा, अब जितनी step आपने छेरा है, उतनी step हमें पीछे करनी परेगी, ठीक है, तभी जाके वहाँ पर यह बैठ जाएगा, ठीक है, अब लमसम लमसम यह हो गया, एक पर और में कर देता हूँ, ठीक है, अब हमारा जो है, संत अपनी जगा पर चली गई है, उसके बाद यहां rotate tool है, ठीक है, और यह move tool की बात करें तो इसका shortcut W है, और इसका shortcut E है, ठीक है, अगर आपको माया आ गुमाएंगे तो इस तरफ घूमेगी, ठीक है, अगर आप रेर लाइन से घूमाएंगे तो यह आगे तरफ घूमेगी, ठीक है, और बिली लाइन से घूमाएंगे, यह चार होती है, रूटेशन की tool, दोस्तों मैं फिर से बता दे रहा हूँ, कि हमारी जो अगली वीडियो आएगी, वो advanced icon part 1 आएगी, ऐसे करके 10 part में advanced course भी मैं आपको complete जो है, वो करवा दूँगा, यदि आप हमसे live सीखना चाहते हैं, तो हमारे class को भी आप जोइन कर सकते हैं, ठीक है, तो अभी आपको यह वाले tool, यह वाले tool और यह वाले आगे हूँ, अब देखें, यह वाली as ही बताएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते है, scale tool, अब माले यह tree है, तो tree को scale किया जा सकता है, तो यहाँ साब scale tool पर आ करके, इस tree को चाहें तो आप मैंने क्या बोला था, उपर से करेंगे तो उपर से होगा, left से करेंगे, left से होगा, लेकिन आप 20 से ही किजिएगा तो पूरा का पूरा tree जो है, वो छोटा बरा होगा, तो आप अपनी एक्षा कनुसार से यहाँ पर set जो है tree को कर सकते हैं, ठीक है, तो यह होगी हमारा scale tool, इसका shortcut है R, right, R से आप scale tool कर सकते हैं, अब देखिए यह वाली चीज क्या है, right, यह वाली चीज क्या है, कि मान लेज और आप चाहते हो कि जब हमारी हांथी चले, तो उस बुझा को लेकर चले, ठीक है, तो उस बुझा को कैसे ले जाएगा, जब आप उसे link किये हुए रहिएगा, देखिए आप कैसे होगा, मैं एक बार समझा देता हूँ, मैं sorry मैं इसमें आ रहा हूँ, इसके बारे नहीं बताया हूँ, लेकिन आगे मैं बताने ही वाला हूँ, तो मैं इसके उपर किलिक करता हूँ, यह कश्टम को उपर आता हूँ, और मैंने अवतार की रूप में काफी सारे चीज़ों को select कर रहा है, तो मैं एक अवतार जो है, मैं यहां पर डाल देता हूँ, चलिए मैं को ही डाल देता हूँ तो भालू को मैंने drag and drop किया और यहाँ पर छोड़ दिया और यह आ गया ठीक है आने के बाद मैं चाहता हूँ कि यह जो भालू है न ठीक है यह किसी दूसरे चीज़ को suppose ऐसे example मातर ले रहा हूँ मैं चाहता हूं कि यह भालू जो है ना हमारे बंदर को यह अपने उपर बैठा कर कहीं ले जाए तो मैंने इस बंदर को ड्रेगन ड्रॉप किया और यह बंदर भी यहां पर आ गया है ठीक है और इस बंदर को मैं इसमें फिट कर दूँगा तो मैं एक तूल का यूज कर लेता अब मान लिजिए मुझे जानवर इसके उपर बैठाना है इस बंदर को इस भालू के उपर बैठाना है ठीक है तो ऐसे तो मैं मैंनुवली बैठा आई सकता हूँ लेकिन ऐसे हो क्या रहा है जब में काफी समय लग रहा है ठीक है इसे ऐलाइन करने के लिए तो यदि आप को आप किलिक कर देंगे और रोटेट को भी किलिक कर देंगे तो बंदर जो है यहां पर आ लाएंगे उस समय मैं इस बंदर को बहुत ही अच्छी तरीके से जो है मैं बैठा दूँगा ठिक फिलाला रभ तरीके से ही इस बंदर को इसके ओपर बैठा लिए ठीक है अब सर्त यह है कि जब यह भालू चले ना तो इस बंदर को लेकर चले अगर ऐसे आप अपरेट कर दो रहे होगे तो क्या होगा कि मया भालू तो जाएगा लेकिन बंदर नहीं जाएगा हमारी क्या है कि दोनो साथ-साथ-साथ-स? तो ऐसी हालात में आपको complete करना परेगा आप सोच रहे होगे कि यह किया है देखिए यह दो चीज को दो या दो से अधिक चीज़ों को अगर एक साथ लेंट करना है ना तिस टूल का आप पर यो कर सकते हैं जैसे कि माल लिजे मैंने इसको सेलेट किया और कंट्रोल काट बटन दबा करके मैंने इसे भी सेलेट कर लिए यहाँ पर अगर मल्टीपर सेलेट करना है तो आपको कंट्रोल दबा के करना होगा अधर सॉप्टेयर में शिफ्ट दबा के होता है तो मैंने इस दोनों को किया तो देखिए यह ओन हो गया अब मुझे क्या करना है इस बंदर को वहाँ ले जाना है तो जश्ट बंदर को उपर आप किलिक कीजिए और बाद में फिर इसके उपर किलिक कर देजिए और यहाँ से जिसके जो ले जाएगा इसे यानि कि जो बाप है उसके उपर किलिक कर देजिएगा ठोड़ी जो parent है ठीक है अब देखिए का फैल टू link बता दिया ठीक है तो आप यहां बाहर में क्लिक कर लिजे फिर इसके ओपर क्लिक कर दीजे और उसके बाद फिर से link ले लिजे आप link करने बाद इनके ओपर क्लिक कर दीजे देखिए हो गया अब यह भालू महराज को आप जहां भी ले जाएंगे ना वहां बंदर भी जाएगा देखिए तो ऐसी सीर बनाने के लिए यहां पर parent and child का उप्योग किया जाता है ठीक है तो दोस्तों मैंने यहां तक की complete जो है वो मैंने आप लोगों को सिखा चुका हूँ दोस्तों इसके बाद का जो टॉफिक है ना वो है यह आख वाली अब आख वाली जो है ना यह जादू ही है स्टोडी में बहुत जएदे पर योग होती है मान लीजिए आप चाहते हो कि यह जो भालू है ना यह भालू थोड़ा आगे जाए ठीक है अभी तो हमारा सोड़ी यहां चाहों इसको अलग भी कर सकता हूं सब्सक्राइब कर रहा हूं कि अब देखें यहां पर आ गया ठीक है आप इसी में इधर उधर करके देख लेता हूं तो यह लिंक टूट गया है क्योंकि मैंने नया वाला प्रोजेक्ट में काम शुरू कर दिया इसलिए ऐसा हुआ है ठीक है अब देखिए हम चाहते हैं कि यह थोरी दूर भालू दिखाई दे और थोरी दूर के बाद नहीं दिखाई दे समझ गया तो यह वाली आंक से आप हैड अन हाइड कर सकते हैं ज तो बंदर महराज जो है वापस से आ जाएंगे तो यह ओन आफ का जो है यह भटन है तो यहां तक कि कम्प्लीट जो है आपको समझ में आ गई होगी दोस्तों इसके बाद यहां पर एक और यह मीनी भीवपूर्ट यदि इसके उपर आप किलिक करते हैं तो एक टीवी जैसा खुल जाएगा जिसमें आप फाइनल आउट्पूट को देख पाएंगे जो भी आप यहां से एडिटिंग करेंगे वो चीज आपको यहां पर दिखाए देगा लेकिन यहां पर क्या है कि हम तो रब थरीका से यूज कर रहे हैं ठीक है तो यह हमारी जो प्रोजेक्ट वाल समझ में आ गया होगा दूसरी चीज क्या है कि यहां पर देखें यह मेडियम है यहां की क्वाइलिटी है अगर आप हाई क्वाइलिटी में देखना चाहते हैं तो यहां पर क्लिक करके आप हाई कर दीजेगा तो हाई क्वाइलिटी होगा लेकिन जनरली मेडियम ही रखिए सिस्टम अच्छा चलेगा ठीक है यह लाइट है अगर इसके उपर आप किलिक करते हैं तो इसकी जो लाइट है वो जल जाएगी फिर इस लाइट को करके और भी अच्छी लुक जो है वो लाया जा सकता है साथ में इसके उपर किलिक करेंगे न तो आप कहीं भी ग्रीट पर रहेंगे तो बीच ग्रीट में आ जाएंगे ठीक है तो यहां से जो है ग्रीट के उपर आप आ सकते हैं लेकिन मैं पहले ही बोला हूँ कि हम यहां से दूसरे सीन को एड़ेस्ट कर रहे हैं तो उसके हिसाब जो है जूम इन जूम आउट होगा इनके उपर क्लिक करेंगे तो आप इसे पैन कर सकते हैं या ट्रेक कर सकते हैं इनके उपर क्लिक करेंगे तो आप इस गृट को rotate कर सकते हैं यही काम आप यदि alt का button दबा लेते हैं और left click से करते हैं ठीक है तो यह pen होता है और उसके बाद alt का button दबा के right click से करते हैं तो यह जो है orbit होता है अर्था tumble होता है और यही काम alt का button दबा के scroll wheel घुमाते हैं यह जुमीन जुमाट होता है अगर आप Alt का Button दबा करके Shift भी दबा लेते हैं तो काफी Fast यह Zoom Out हो कता है यदि Alt का Button दबा करके और Shift दबा करके Left कलिक करके Drag करते हैं Right कलिक करके Drag करते हैं तो यह Fast होगा यहनि कि कुल विलाकर Fast होता है ठीक है जिस विव में जाएंगे आप इसे एड़ेस्ट कर पाएंगे रैट यह हमारा विव पूर्ट है ठीक है उसके बाद यहां पर केमरा है जैसे कि आपको पता है कि अभी स्विच केमरा हम लोग कर रहे हैं दो केमरा है दूनों आप उसमें बजल रहा है क्योंकि यह एक बनी यहां पर है यह वाली चीज़े इनके बाद यह केमरा का उप्सटन ने दिया आपको केमरा ओन करना है तो यहां पर क्लिक कर देंगे ठीक है तो यह स्विचर और केमरा का ही टॉपिक है इसके बाद इधर का जो ऑफ्सटन है वह हम लग किसी अगले वीडियो में देखेंगे उसे यह अन्यूजवल है यूज में आता नहीं है बाकी इधर का जो सारा का सारा ओप्सन है मैंने यहां से लेकर यहां तकी कम्प्लीट करवा दिया है ठीक है आगे बढ़ते हैं इससे अगला जो हमारा टॉपिक है वो है कंटेंट देखें समझ लिज़े आप कंटेंट क्य अंदर आप देखिएगा तो दो ऊप्शन मिलेंगी एक तो टेमप्लेट मिलेगा और दूसरा कंस्टम मिलेगा टेमप्लेट के उपर येधि आप किलिक करेंग सिले टो यहां पर देखिए करेक्टर के अंदर किरेक्ट्र पड़ी है यह can 비 forces अन्रें आ ये कोई को ladder होगा यह इसके अंदर जो भी हम character रखे रहेंगे हम template में कोई रखे ही नहीं है इसके लिए नहीं है यहाँ पर और यह वाली जो चीज़े है पूरी की पूरी प्रोजेक्ट है समझ गये यह कोई single character नहीं है यह प्रोजेक्ट अगर मैं इसको open करने का कोशिज करूं तो यह वाला project हट जाएगा और यह वाला open होगा ठीक क्योंकि यह पूरी की पूरी प्रोजेक्ट है अब देखें प्रोजेक्ट में इनका character भी रखा हुआ है PVR image भी है कई सारे setup भी है यह इनका bunny बनाया है तो सिख यह वाला project का folder है अगर आपका कोई custom करना है माल लीजे मैं इसके उपर click करूं और यहाँ पर प्लस दबा दू तो यह पूरी की पूरी project जो है न वो यहाँ पर save हो जाएगी तो यह होता है हमारा यहाँ पर प्रोजेक्ट दूसरा नमर यहाँ पर है अवतार देखे आए क्लोन की वासा में जो character होती है न उसे अवतार कहा जाता है यदि मैं इनके उपर click करूं तो यहाँ पर भी दो option आएंगे template के अंदर इनका खुद का जो बड़े बनाए यहाँ अवतार दिये गें अर्थाथ character दिये गें उसे आप देख पाएंगे इस icon को खोलेंगे इसके अंदर बहुत सारे option मिलेंगे mail पी mail का सारा अलग अलग मिलेगा ठीक है तो इसके अंदर क्या है कि आप जो है वड़ी बनाए चीजों को देख सकते हैं साथ में यह आपने बना चाहिए नो जो जान वाली चीज है उसे motion कहा जाता है ठीक है तो motion को भी यहाँ पर बहुत सारे motion दिये हुए है उस motion को एपलाई करते हुए character adjust हो जागा जैसे mail का अम माली जी आपको जो mail है उसको step से बैठाना है तो mail को select करके double click करेंगे अम माली जी बंदर ही है तो double click करू अगर आपको custom कोई है तो यहाँ पर आप प्रॉस का दवा करके custom के अंदर मोशन प्लस में आप सेफ कर सकते हैं इनके बाद यहां पर देखिएगा तो बहुत सारे सीन जो है और भी बने बनाए है इनके अंदर आप खुद का सीन भी रख सकते हैं या इनका भी यूज कर सकत है उनके बाद प्रॉस में देखिएगा तो यहां प्रिवी ट्री है ग्रास है जो इनकी बने बनाए है साथ हम बनाएंगे तो custom में रखेंगे ठीक है ऐसी वस्तु जिसमें जान नहीं होती निर्जीव वस्तु जो है इसके अंदर आप रख सकते हैं साथ में FX भी इसी में मि है ठीक है यह template का अंदर कुछ दिएगे हैं यह sound relative अगर को आपको sound रखना है तो यहां पर आप रख सकते हैं साथ में का sound अगर यूज करना है तो भी आप कर सकते हैं यहां पर एक खाली folder भी दिया गया इसके अंदर भी कुछ कुछ चीज़ा आपको मिलेगी ठीक है जो बन सीड के अंदर क्या है अब जो भी प्रोजेक्ट में बढ़ाएंगे ना उनका सीन वैसीन सीन वैसीन सीन यहां बनता चला जाएगा अर्थाथ फूटोशॉप में जैसा लेयर बनता है वैसा लेयर बनेगा इस लेयर को आप चाहो तो जैसे हमें बंदर हैड करना है इसके इसघल बहद सकता है वह सारे। अब वीजहल में गातो जो काई लगी हुए ना उसका जैसा जो है वह हो चुकी है तो यह वाली फोक की भी है अब इसका रिजल्ट भी आप यहां पर देख सकते हो इस टैप से यह फोक की एडिस्टमेंट होती है तो कुल भी लाकत इधर का जो टॉपिक था वो भी हमने कम्टेट कर दिया दूसरा नमर है मोडिफाई देखे आप यहां जैसे में हमने बंदर सलेट किया बंदर क्रेटीब जितना भी मोडिफिकेशन हो सकता है यह वो टेक्शूर हो एनिमेशन हो को यह वी चीज हो वो सारा का सारा मोडिफिकेशन जो है न वो इसी से होगा दूस्तों हमारे ने स्ट मीडियो में एक एक option जो हमारी advanced iclone की class होगी एक-एक option को हम deeply आपको बता देंगे जिससे आपको complete समझ में आ जाएगा और यदि समझ में नहीं आती है तो आप हमारे live class को join कर लिजिए वहाँ पर मैं direct live story बनाना सिखाता हूँ ठीक है तो यह होगा हमारा modification का और mini viewport मैं पहले ही बता चुता हूँ इसके बाद देखे यहाँ पर है timeline तेके timeline में आप जितने भी main खेल जो है न animation का खेल timeline पर ही होता है यदि आपको timeline की complete knowledge है समझ लिजे आपको animation आ गया बहुत हिला जबाब चीज है timeline ठीक है timeline में इसके उपर पहला option इसके उपर आप click कीजेगा तो जितने भी चीजे आपके project के अंदर है उसारी चीज को आप animation कर सकते हैं जिसको भी आप click करेंगे वो चीज डिरेक्ट यहाँ पर दिखाए देगा बाद में आप उसे animation कर सकते हैं ठीक है अगर मैं animation बताने लगूं जो दो से तीन घंटा चला जाएगा ठीक है तो animation भी हमारी advanced class में ही आप सीखेंगे आज के वीडियो में इतना समझे कि बेसिक है तो बेसिक मैं introduction दे रहा हूँ बेसिक चानकारी दे रहा हूँ ठीक है तो अगली वीडियो जो है हमारी जरूर देखिएगा दोस्तों हमारी mic खड़ाप हो चुकी है तो mobile से record हो रही है direct तो आवाद जो है थोड़ा सा roughness होगा त मैंने complete icon basic को सिखा दिया है इस वीडियो को आप दोसे तीन बार देखिए और इस वीडियो के साथ साथ आप practice भी कीजिए आप भी icon सीख जाएंगे धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में जै हिंद जै बारत